मैं नेहा सिंग आयान्स की मम्मी हूँ मुझे बस आप लोग इतना बताईए कि अब मुझे क्या करना चाहिए मेरा पती जेल चला गया, मैं हां अकेली हूँ मुझे क्या करना चाहिए मुझे सरकार के तरफ से कोई मदद नहीं मिल रही है कुछ पत्रकार, एक्स्पोज बिहार, भारत लाइफ्स, ये लोग मिलकर मजाग बना दिये हैं आयांश का, खासकर वो जो विकास राज है वो, उसे मैं स्पेशली कहना चाह रही हूँ कि विकास अभी भी समय है, आप रुख जाएए इस जगह, आपके कारण अगर मेरे आयांश की जान जाती है, तो इसके सबसे बड़े भागिदारी आप होंगे, आप सबको इस चीज से दूर खटा रहे हैं, मैं बस आपको बोल रही हूँ कि प्लीज इस चीज को रोक दीजे, आप जो वेडियो बना कर हमारे घट से ले जाते हैं, या हमारे ससुराल से ले गयते, उसे आपने कट पेस्ट करकर पोस्ट किया है, ठीक है, तो ये आपको नहीं करना चाहिए, आपको अगर दिखाना है तो सच्चाई दिखाए, ठीक है, मेरा पती दोशी है या नहीं है, वो अभी जेल के अंदर है, मैं बस यही कहना चाहती हूँ कि आयांश को कुछ होगा, तो देख लीजे, एक्सपोस बिहार वाले और भारत लाइव वाले, आप सोच नहीं सकते हैं, मार रो रही है हर दिन आपने बच्चे के लिए, मेरा पती मेरे साथ था, मुझे support था, आज मेरे साथ कोई नहीं है, सिर्फ, मेरा बच्चा, मेरी बेटी और हम है, देख लीजे इसको, इसको क्या करें छोड़ से मरने के लिए, मरने के लिए छोड़ से, गला दबा देती हूं इसका, क्योंकि आज कभी audio release कर रहा है तो कभी कह रहा है कि 400 BC है तो कभी कुछ तो कभी कुछ ठीक है वह 400 BC है तो वह तो अभी जेल में है फिर तुम कौन होते हो ये बोलने वाले विकास राज की इसका funding मत करो मैं जब बोलूंगा तब तुम लोग फंडिंग करना तुम होते कौन हो ये बोलन तुम्हें शरम नहीं आरी थोड़ा भी और जो लोग ऐसी ऐसी बातें लिख रहे हैं कि ये मां कैसी है ये मां कैसी है कि ये वीडियो बन वारी है रोती नहीं है ये ये वह नहीं है मैं बहुत स्ट्रॉंग बनना चाहती हूं मुझे जल्दी रोना नहीं आता मैं कोई फेक चीज़े नहीं करना चाहती लेकिन आज मेरे पास कोई रास्ता नहीं दिख रहा बस मुझे लग रहा है कि अब मेरा बेटा नहीं रहेगा मर जाएगा बहुत लोग जो पैसा दिये वह पैसे मांग रहे हैं कहरें मेरा पैसा वापिस करो तुम लोग फ्रॉड हो मैं है जो फ्रॉड कीरिक किया है या नहीं किया है मेरी शादी 2014 में हुई है उससे पहले यह सब सारी चीज़े हुई या नहीं हुई मुझे नहीं पता ये बच्चा क्या अपिकार रहे किसी का वो लड़का वह भारत लाई और एक्सप study वी यह दोनों इन दोनों का यह कहना था कि यह दोनों का यह कहना है कि झाल मैं बोलूंग तब आप लोग टॉड़े करना सारिज शैनल को यह बात कहा रह था ब्याटbyeC फिर क्यों फिर क्यों वीडियो बनाया जू लोगों को बोला आज जब हम बस पहुचने वाले हैं हमारे पास 6 करोड़ 88 लाखा गिया है तब तुम ये बाते लिकड़ खरे हुए और और ऐसी बाते कर रहे हो शरम नहीं आ रही थोड़ी भी मैं रोना नहीं चाहती हूँ अभी वरड़ी खोचुकी हूं और मुझसे कुछ पत्रकार उसका मांच बांग भी बच्चना बाता है है वह तो वे उस बच्चेर का सोटीफिकेट रखी थी बाद इस भी मुझे में पूछा जा रहा है कि बच्चा मैंने जणान दिया था कि MANI दिया था यह बच्चा मेरा है मतलब कैसे कैसे लोग हैं मैं बता नहीं सकती कैसे कैसे लोग हैं मैं रोनी रही हूं मैं रोना नहीं चाहती हूं मेरे पती मेरे पती जो कि अभी जेल में हैं उन्होंने सरेंडर किया है उनके उपर कोई अरेस्ट वारेंट नहीं था अभी फिलहाल उनके उपर कोई अरेस्ट वार्डिट नहीं था लेकिन वह सरेंडर के पस इनी सब चीजों के कारण लोगों का यह कहना था कि वह भाग जाएगा एसा मेंली यह विकास राज एक्सपोज भिहार वाले और एक भारत लाइफ के हैं इन दोनों का यह कहना था और इन दोनों के कारण जितने भी लोग इससे दूर हो रहे हैं इन सब चीजों से दूर होते जा रहे हैं मेरे पास कोई रास्त नहीं है मैं क्या करूँ का जाज मैं समझनी पाड़ी हूं मैं करूं क्या मेरे पास कोई रास्त नहीं मच रहा है कभी मेरे दिमाग में आ रहा है कि मैं सुसाइट कर लूँ बहुत जेल ली इस डेडह मैने में बहुत कुछें ली जिसको भी कुछ लग रहा है जिसको भी छाई से गलट लग रहा है जो पैसे नहीं या और बारट आप लोग बच्चे को बीमारी नहीं है ना पर देखा रही हूं यह रहा आयांच यह है आयांच मैं दिखाती हूं इससे बीमारी है कि नहीं है यह देखिए देखिए इसे यह दस मैने का बच्चा इसे रहता है इसका नेक देखिए अब लोग आइसी रहता 10 महीने का बच्चा में मुझे इतनी run मुझे समझ नहीं आता मैं क्या करूं कि अन्वारा कोई में कर रहा है लोग योग अन्वी Élka कर रहे थे वो आज हमसे पैसे मांग रहे हैं कि हम क्या करें मेरे पती जो की शायद अभी रहते तो मैं अधनी कमजोर नहीं पढ़ती लेकिन इतनी कमजोर हूँ क्यूंकि वह नहीं है मेरे पास अप्ने दोनों बच्चों के पास वह नहीं है मैं क्या क्या समालू मेडिया के 100 सवाल सो फोन कॉल्स आते हैं कि पैसा वापिस करो बहुत सारी चीते होती हैं मैं आप लोग उसे क्या क्या शेयर करूं हरोज फोन कॉल्स हरोज मीडिया सो मीडिया घर में सारे सवाल उठाने के लिए मैं कैसे फेस करों ये सब आप लोग ऐसा करें कि आयांश को मार दे ना यह रहे का यह सब बाते होंगी ना मेरे से विषय certificate ना मेरे से death certificate ना मेरी शादी कब हुई यह समांगा जाएगा मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं करूं तो क्या करूं इसे देखिए आपको इसे देख कर भी जूटा लग रहा है यह बच्चा जूटा है कुछ लोग यह कह रहे हैं कि यह बच्चा आपका है कि नहीं है मैं मतलब । अब इसे चर्म की ब़ाद और कुछ नहीं हो सकती है एक दो पहली बात कि मुझे सर्ट सर्टिफेकेत बाइट मांगा जा रहा है दूसरी बड़ यह सवाल किया जा रहा है कि यह बच्चा आपका है कि नहीं है मैं ऐसे मिक्या करूं मुझे लग रहा है मैं सुसाइडी कर मेरे पास दूसरा कोई चारा नहीं है पिछले देड़ महिने से पिछले एक महिने से सब कुछ अच्छा चल रहा था ऐसा लग रहा था कि आयांश का इलाज हम करवा पाएंगे लेकिन पीछले दस दिनों से इतनी चीजे चेंज होने लगी इतनी चेंज होने लगी मैं बता नह सकती हूं मैं रोना नहीं चाहती ती मैं पहली पां मैं फेस्बूप युज नहीं करती थी जये आयांश के कारण लिए लाइव और मैं आप लोगों से हाँ जोड़कर वेनिती कर रहे हूं कि प्लीज वायांस को बचा लीजिए एक वेटा मेरा मर चुका है लोग उस बच्चे के पीछे पड़े हैं जो मर गया है उसके पीछे पड़े हैं उसके सर्टिफिकेट चाहिए लोगों को जो बच्चा को बचाए जा सकते हैं लोग उसके पीछे नहीं भाग रहे हैं उसको नहीं देखना चाहिया हैं मैं क्या करूं मेरा नीचाथी हूं मैं बहुत कब रothOO एव हू बहुत बहुता है किरो ना कोई solution नहीं है मैं जब इसका रिपोर्ट आया जब इसका रिपोर्ट आया उसी दिन मैं सोच ली थी कि अब मेरा बच्चा नहीं बचेगा लेकिन आप लोगों ने सरयोग दिया तो मुझे भरूसा हुआ कि हां मेरा बच्चा बचाया जा सकता है बचेगा लेकिन फिर एक पॉइंट अब ही आ गया कि अब अब देखेगा मेरा बच्चा मड़ जाएगा मैं क्या करो मुझे समझ नहीं आ रहा है आप लोगों से यहाँ जोड कर भी निति एक प्लीज के इससे बच्चा है और मैं कुछ नहीं कह सकती है प्लीज इसे बच्चा है आयाँज की मदद करें और विकास राज एक्स्पोस् कर विए कर नहीं हो कि यह सारी चीज़ जो आप फैला रहे हैं आप यह सारी चीज आप बात में कर सकते हैं तब तक आप हमारे घर में रही है ना या जब तक फेलंग कई पड़ता है आप बैप्टिस्ट होस्पिटल चाहिए आप अपोलो चाहिए आप इन सारे होस्पिटल्स में आयांश का ट्रीटमेंट हुआ है आप कहीं भी चाहिए आप कहीं में आयांश सिंग के बारे में पता कर लीजिए अगर आपको यह कहीं से फेक लगे ना बच्चा बिमार नहीं है तो आप जो बोलेंगे में करने के लिए तयार हूं जो भी आप अच्छा फेक है अगर इसका बिमारी फेक है तो आपको जो करना होगा करिएगा लेकिन विकास राच और भारत लाइव वाले मैं आपको बार बार कह रही हूं मैं हाँ जोड़कर विनिती भी कर रही हूं रिक्वेस्ट भी कर रही हूं कि प्लीज इस समय यह चीज़े ना करे इस समय यह चीज़े ना करें मैं कभी रोना नहीं चाहती हूं लेकिन मुझे रोना रहा है क्योंकि कहीं रहा है मुझे लग रहा है कि मेरा बच्छा नहीं बच्छेगा तो मैं बस आप लोगों से विनिती कर रही हूं रिक्वेस्ट कर रही हूं कि प्लीज इस बच्चे को बचाएं और आफवा पर ध्यान ना दे जो भी करना है अलोक सिंदोशी होंगे तो उन्हें कोट सजा देगी किस बाप को अच्छा लगता है यह उसका बेटा इतना पेन में है उसके पास इतनी कम लाइफ बचिए और वह जेल में जाए किस बाप को अच्छा लगता है यह कि फिर भी इसके पापा जिल के अंदर गय यह जानकर भी कि बेटे के पास बहुत कम समय बचा है महस इसकी लाइफ 18 से 24 महीने की है जादा से जादा आगे नहीं पता यह क्या होता है कैसे होता है मुझे नहीं पता इसे कुछ भी कभी भी हो सकता है कौन सब आप चाहेगा मैं जिल में जाकर बंद हो जाओं इस कंडिशन में अपने परिवार को छोड़के लिकिन सिर्फ आप लोग के दवाव के कारण और कुछ एक लड़कों के दवाव मैं समझ नहीं पा रही हूं कैसी मेंटालीटी हो गई है लोगों की कुछ लोग जो बैसे दी है वो पैसे मांग ना फैला है मेरा बच्चा मड़ सकता है अगर मरेगा तो जिम्मेवार आप लोग ही होंगे खासकर विकास राच एक्सपोस बिहार वाले और भारत लाइफ वाले आप लोगो आलोग सिंग का जो भी चीज निकालना है ना आप लोग निकाले बेशक निकाले थोड़ा कि मैडम मेरे पास 20 विगा जमीन है मैं उसमें से दो विगा बेच दूँगा और आयांश का इलाज करवा दूँगा आरे विकास भाई मेरे पास 6 करोर 88 लाग जमा हो गये हैं आप ये पैसे ले लो अपनी जमीन बेच के मेरे बेटे की इलाज करवा दो करवाओगे हा अरे क्या बोलो तुम्हारे लिए मेरे पास बोलने के लिए शब्द नहीं है तुम इतना गिर सकते हो ये मुझे नहीं पता था तुम मेरे घर आये थे मैंने तुम मुझे दीदी बोले थे मैं तुम्हें अभी भी भाईया भाईया बोलती हूं तुम्हें थोड़ी भी श वालों से वो लोग कहा थे शुरुवात में एक्सपोज बिहार वाले मेरे घर आये शुरू में वो कहा थे कहा थे शुरू में वो शुरू में उन्होंने मेरी तहकिकात क्यूं नहीं की कि मेरे पती पर कौन सा केस है कौन सा केस नहीं है जब आज हम यहां पहुंच के उसके बा करना है तो आकर इसका गला दबा दे क्योंकि मुझे अब कहीं ना कहीं लग रहा है कि यह बच्चा ब्रहेगा नहीं तो जितना जल्दी यह मड़ जाए उतना बढ़िया है ना एक हो चुके हैं यह भी चला जाएगा आप लोगों को आरा मिलेगा है ना ठीक के आप लोग यहीं चाहते तो यहीं सही जो करने आप लोग करें मैं कुछ नहीं कह सकते इसका चेहरा आप लोग देख लीजे बस इसका चेहरा आप लोग देख लीजे मेरे पास भूलने के लिए अब कुछ नहीं है